Welcome students, कैसे हैं सभी? आपका अपने चैनल Quick Science में बहुत बहुत वेलकम है। जैसा कि हम CTET science paper two की तैयारी कर रहे हैं, जो आपका रिसेंट में एग्ज़ाम होने वाला है और आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक सीरीज़ चल रही है, जिसमें हम सारे टॉपिक कवर कर रहे हैं विद उनके सारे प्रीवियस ईयर, ताकि आपका कोई भी डाउट ना रह जाए। और ये सीरीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसको देख कर जाते हैं एग्ज़ाम से पहले और जो नोट्स दिए हैं उनको पढ़ लेते हैं और इनको फिर बाद में सॉल्व करते हैं, तो आपको कोई भी पच्चीस प्लस लाने से नहीं रोक सकता। आज की क्लास में हम टॉपिक नंबर थर्टीन पढ़ेंगे, जिसमें हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं साउंड। और इस बार मेरा पूरा इंडिकेशन आ रहा है कि साउंड से एक क्वेश्चन जो है आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि इससे जो क्वेश्चन होते हैं ना उनकी लेंथ बहुत ज़्यादा नहीं होती, कम लेंथ में अच्छा क्वेश्चन जो है साउंड चैप्टर से बन सकता है। तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बने हैं वो हम आज की क्लास में कवर करने वाले हैं। अगर आपको साइंस के नोट्स चाहिए complete summary of six seventh eight, तो उसके रिगार्डिंग आप मेरे को मेरी मेल आईडी या मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। वन ट्वेंटी रुपीज़ की आपको पेमेंट करनी होगी, जिसमें आपको समरी मिल जाएगी पूरी, और साथ में आपको दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार तेईस तक पूछे गए साइंस के सारे क्वेश्चंस विद आंसर आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो उसके रिगार्डिंग आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने के पूरे चांस हैं। पहला क्वेश्चन जो साइंस सीटेट दो हज़ार बारह में बना, If the frequency of vibration of a body is decreased and its amplitude is increased then, यदि किसी वस्तु की कंपनों की आवृत्ति घटती है और उसका आयाम बढ़ता है तो क्या होता है। देखिए, जैसे कि हम चैप्टर पढ़ रहे हैं क्या, साउंड, ध्वनि। तो ध्वनि जो होती है, पहली बात तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि साउंड क्या होती है। देखिए, साउंड जो होती है वो एक तरह की वेव होती है, एक तरह की तरंग होती है। और ये वेव कब बनती है, जो मीडियम होगा, चाहे आपका एयर हो, वाटर हो, कोई भी माध्यम हो, कोई भी मीडियम हो, उसमें जो कण हैं, उसमें जो पार्टिकल हैं, जब उनमें वाइब्रेशन होता है, कंपन होता है, तो ये वेव जो है वो प्रोड्यूस होती है और इसी वजह से हमें जो ध्वनि है, साउंड है, वो सुनाई देती है। तो साउंड एक तरह की वेव है और ये कैसी वेव होती है, ये आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है। ये क्वेश्चन अदर एग्जाम में बहुत बार बना है। तो बिहार का जो पेपर होने वाला है जनरल साइंस के, उसके रिगार्डिंग ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि साउंड कैसी वेव होती है। तो साउंड जो होती है वो आपकी लॉन्गी लॉन्गिट्यूडनल जो वेव होती है वो ये होती है आपकी साउंड। तो ये इंपॉर्टेंट है, जिसे हम अनुदैर्ध्य तरंग बोलते हैं हिंदी में, क्योंकि इसमें जो कंपन करते हैं, कंपन की दिशा होती है और जो वेव की दिशा होती है वो एक ही होती है, इसी वजह से इसे अनुदैर्ध्य तरंग या लॉन्गिट्यूडनल वेव जो है हम कहते हैं। ये पॉइंट क्लियर हुआ। उसके बाद देखिए फ्रिक्वेंसी क्या होती है। अब ये जो कंपन हो रहे हैं एक सेकंड में, ये जो पार्टिकल एक सेकंड में जो कंपन कर रहे हैं वो होती है आपकी फ्रिक्वेंसी, आवृत्ति, और जिसका एसआई यूनिट होता है आपका क्या, हर्ट्ज। तो ये क्वेश्चन भी बन जाता है कि फ्रिक्वेंसी, आवृत्ति का एसआई यूनिट क्या है, मात्रक क्या है, तो वो इसका यूनिट होता है हर्ट्ज। और ये क्या होता है, जो कंपन कर रहे हैं पार्टिकल, एक सेकंड में जो पार्टिकल जितने कंपन कर रहा है, एक सेकंड में हो सकता है वो 20 कंपन कर रहा है, 20 बार वाइब्रेशन कर रहा है, तो जितने वाइब्रेशन वो कर रहा है एक सेकंड में पार्टिकल, वो क्या है, वो आपकी आवृत्ति है, वो फ्रिक्वेंसी है। और पार्टिकल जब कंपन करता है तो वो एक ऊंचाई तक जाता है और एक नीचाई तक आता है, इस तरह से एक ऊंचाई से एक नीचाई तक आता है। तो ये जो ऊंचाई और नीचाई तक पहुँचना होता है इसे हम क्या बोलते हैं, ये जो हाइट तक जा रहा है इसे हम एम्पलीट्यूड बोलते हैं, आयाम बोलते हैं। अब जो अदर पॉइंट आपको याद रखना है कि जो फ्रिक्वेंसी होती है इसका डायरेक्ट संबंध होता है किससे, पिच से। पिच को हिंदी में क्या हम बोलते हैं, तारत्व। तो ये याद रखेंगे, frequency is directly proportional to pitch. अगर फ्रिक्वेंसी आवृत्ति बढ़ती है तो पिच भी बढ़ेगी, तो आपका जो तारत्व है वो भी बढ़ेगा। ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। फ्रिक्वेंसी घटती है तो पिच भी घटती है, ये बात आपको याद रखनी है। सेम ऐसे ही एम्पलीट्यूड का रिलेशन होता है किससे, लाउडनेस से। किससे होता है, लाउडनेस से, जिसे हम प्रबलता बोलते हैं। इसका रिलेशन क्या होता है, ये जो लाउडनेस होती है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के। इंपॉर्टेंट है, तीन बार क्वेश्चन बन चुका है। तो ये जो लाउडनेस होती है, लाउडनेस क्या होती है, प्रबलता। ये जो प्रबलता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आयाम के स्क्वायर के, एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के। अब एक क्वेश्चन और यहाँ से ये बन सकता है जहाँ पर लाउडनेस हम कह रहे हैं कि ये जो आयाम है, एम्पलीट्यूड है, इसके स्क्वायर के बराबर है। अब अगर क्वेश्चन मैं आपको ये दे दूँ कि आयाम को अगर मैं दुगना कर दूँ, इट मीन्स एम्पलीट्यूड को मैं दो गुना कर दूँ, इट मीन्स एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितनी हो गई, टू हो गई, तो टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर। इट मीन्स मेरी लाउडनेस जो होगी, जो प्रबलता होगी वो कितनी हो जाएगी, वो चार गुना हो जाएगी। ये क्वेश्चन बन सकता है कि आयाम को दुगना कर दिया जाए तो लाउडनेस, प्रबलता पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो वो चार गुनी हो जाती है, क्योंकि वो टू के स्क्वायर में चलती है, तो टू का मतलब जो भी वैल्यू दी है उसके स्क्वायर में चलती है, तो दुगनी हो रही है मतलब दो का स्क्वायर दैट इज फोर हो जाएगा, तो लाउडनेस हमारी यहाँ पर चार गुना हो जाएगी। सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। तो यहाँ पर जब फ्रिक्वेंसी घट रही है वाइब्रेशन की, बॉडी की, किसी वस्तु के कंपनों की आवृत्ति घट रही है तो उसकी पिच भी घटेगी, और अगर एम्पलीट्यूड बढ़ रहा है तो उसकी जो लाउडनेस है वो भी बढ़ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही होगा। तारत्व घटता है लेकिन प्रबलता बढ़ती है। जब भी फ्रिक्वेंसी दे और ऑप्शन में एम्पलीट्यूड दे रखा हो, आयाम दे रखा हो, तो उससे उसका कोई संबंध नहीं होता। फ्रिक्वेंसी का संबंध किससे होता है, पिच से होता है, तारत्व से होता है। ये बात आपको याद रखनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो 2012 में ही बना, अलग-अलग, क्योंकि पहले पेपर दो बार में होते थे, जैसे इस बार हो रहा है, तो उसमें एक और जो पेपर हुआ उसमें ये क्वेश्चन बना। और ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि ये 6 फरवरी, फरवरी 2023 जो अभी लेटेस्ट पेपर हुए थे 6 फरवरी को 2023 में जो पेपर हुआ था उसमें इसी के रिगार्डिंग असर्शन और रीज़न वाला क्वेश्चन यहाँ से बनाकर दे दिया गया। Before playing a sitar, a sitarist always adjust the tension of the string of a sitar and try to pluck it suitably. By doing so the जो सितारिस्ट होता है वो क्या एडजस्ट करता है। सितार बजाने से पहले आपने देखा होगा जो सितार वादक होता है वो हमेशा सितार के जो ता, तार का तनाव है उसको समायोजित करता है और इसे उपयुक्त रूप से बांधने की कोशिश करता है। ऐसा करके सितार वादक समायोजित करता है क्या? देखिए आपने देखा होगा सितार की जो आवाज़ होती है वो बहुत मधुर होती है, बहुत ही बारीक होती है। अब एक बात आपको और ये याद रखनी होगी, जो पिच होता है, जो तारत्व होता है, उसमें बात होती है आवाज़ के बारीकपन की। जैसे कोयल है उसकी पिच बहुत हाई होती है, जैसे गर्ल्स होती हैं उनकी आवाज़ भी जो उनकी फ्रिक्वेंसी, it means उनकी जो पिच है, जो उनका तारत्व है वो हाई होता है, इसलिए उनकी आवाज़ जो होती है वो बारीक होती है। लेकिन अगर मैं शेर की बात करूँ तो शेर की आवाज़ बहुत भारी होती है, तो जब आवाज़ के भारीपन की बात होगी तो वहाँ पर लाउडनेस, प्रबलता की बात हो रही है। अगर जैसे हम मैन की बात करें, जो लड़के लोग होते हैं उनकी जो आवाज़ होती है वो भारी होती है, तो वहाँ पर वो लाउडनेस वाला कॉन्सेप्ट आता है। लेकिन जब आवाज़ की बारीकपन की बात होती है तो याद रखेंगे वहाँ उसकी पिच की बात हो रही है। तो यहाँ पर जो सितारिस्ट है ऐसा कर कर क्या करता है, वो फ्रिक्वेंसी को बढ़ाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो सितार होता है उसकी पिच जो है वो हाई हो जाती है। तो यहाँ पर ये क्या कर रहा है, pitch of the string of sitar जो है वो उसको एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है। अगर पिच की जगह फ्रिक्वेंसी भी लिखा होता तब भी क्या होता, मेरा यहाँ पर ये आंसर हो जाता। तो याद रखेंगे या तो पिच देगा या फ्रिक्वेंसी देगा, तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो Ctet Science 2014 में बना, देखिए साउंड वेव की, मैंने साउंड क्या बताया आपको, एक तरंग है, एक वेव है, और ये तीन तरह की तरंगें होती हैं। एक होती है आपकी इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक इंफ्रासोनिक तरंगें वो होती हैं जिनकी फ्रिक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम होती है। याद रखेंगे जिनकी फ्रिक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम होती है वो आपकी इंफ्रासोनिक तरंगें होती हैं। फिर दूसरे नंबर की तरंगें आती हैं ऑडिएबल वेव्स, जो हम ह्यूमन ईयर जो होते हैं वो सुन सकते हैं, और उनकी जो रेंज होती है वो होती है 20 हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज तक। याद रखेंगे कितनी होती है, 20 हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज तक की जो फ्रिक्वेंसी की रेंज है वो हम ह्यूमन जो है वो सुन सकते हैं। फिर तीसरे नंबर पर जो वेव आती हैं वो होती हैं आपकी अल्ट्रासोनिक वेव। यहाँ पर जो लिखा है ये जो अल्ट्रासोनिक वेव होती है इनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होती है। याद रखेंगे कितनी, बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर यही पूछ रहा है कि जो अल्ट्रासोनिक इक्विपमेंट यूज़ होते हैं for investigating medical problem work at a frequency above 2000 hertz. तो ऑप्शन नंबर फोर मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। जब भी मेडिकल के रिगार्डिंग पूछा जाए, मेडि मेडिकल या मेडिसिन या मतलब जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनको साफ़ करने के लिए, उनमें कौन सी वेव का प्रयोग किया जाता है? तो आप हमेशा याद रखेंगे वहाँ पर अल्ट्रासोनिक जो वेव होती हैं उनका उपयोग जो है वहाँ पर किया जाता है। बहुत बार इनको सफाई करने के लिए, क्लीनिंग करने के लिए भी अल्ट्रासोनिक वेव जो होती हैं उनका प्रोड्यूस जो यूज़ है वो किया जाता है। उसके अलावा जो समुद्र होता है उसकी गहराई मापने के लिए भी अल्ट्रासोनिक वेव जो होती हैं उनका यूज़ किया जाता है। तो जो एक एक पॉइंट बताए हैं सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो Ctet Science 2015 में बना, क्वेश्चन नंबर फोर। यहाँ पर हमें इनकरेक्ट जो गलत कथन है वो यहाँ पर पहचानना है। A drum vibrate with a low frequency, बिल्कुल ड्रम की जो फ्रिक्वेंसी होती है वो लो होती है। यहाँ पर उसकी लाउडनेस आपने देखा होगा, जो ड्रम होता है उसकी जो ढोलक होती है उसकी आवाज़ जो बारीक नहीं होती, उसकी आवाज़ भारी होती है। जहाँ आवाज़ भारी होगी वहाँ लाउडनेस की बात होगी, तो वहाँ पर जब लाउडनेस ज़्यादा है इट मीन्स पिच वहाँ कम होती है, फ्रिक्वेंसी जो है वो वहाँ पर लो होती है, therefore it produce a low pitch sound. ये बात बिल्कुल सही है, उसकी फ्रिक्वेंसी कम होती है तो आवाज़ का जो बारीकपन होता है वो हमें ड्रम में नहीं देखने को मिलता, वो लो पिच होता है। फिर सेकंड पॉइंट क्या कहता है, जो विसल होती है, आपने सीटी देखा होगा, उसकी जो बारीकपन है उसमें जो फ्रिक्वेंसी है वो बहुत हाई होती है, इसलिए उसकी जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसमें हाई पिच होती है, उच्च तारत्व जो है वो देखने मिलता है, साउंड का बारीकपन बहुत ज़्यादा होता है सीटी में, तो ये बात भी बिल्कुल पूरी तरह से सही है। Generally the voice of man is shriller, ये बात यहाँ पर गलत है। सामान्यतः जो पुरुष होते हैं उनकी आवाज़ महिला की तुलना में तीक्ष्ण होती है, बारीक नहीं होती, उनकी आवाज़ भारी होती है। और यहाँ पर उल्टा कह रहा है कि जो मैन है उनकी जो वॉइस होती है वो श्रिलर, शिलर होती है, शिलर मतलब बारीक होती है, तो वो गलत है। तो इनकरेक्ट ही पूछ रहा था, तो ऑप्शन नंबर थ्री ही मेरा यहाँ पर इनकरेक्ट हो जाएगा। अब देखिए जो बर्ड होती है वो हाई पिच साउंड प्रोड्यूस करती है, बिल्कुल चिड़िया जो होती है वो उच्च तारत्व की ध्वनि उत्पन्न करती है, जबकि जो शेर होता है वो निम्न तारत्व पर दहाड़ता है। Whereas a lion make a low pitch roar, ये बात यहाँ पर बिल्कुल पूरी तरह से सही है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो Ctet Science 2019 में बना, फिफ्थ क्वेश्चन हमारा है, identify the correct statement from among the following. निम्न में से सही कथन की पहचान हमको यहाँ पर करनी है। The lower the frequency of vibration higher the pitch. देखिए फ्रिक्वेंसी का डायरेक्ट संबंध होता है पिच से। अगर फ्रिक्वेंसी लो है, आवृत्ति निम्न है, तो तारत्व भी निम्न होगा, वो कभी भी पिच हाई नहीं हो सकती, तो ये तो गलत हो गया। लाउडनेस जो होती है वो फ्रिक्वेंसी पर निर्भर करती है, नहीं, वो किस पर निर्भर करती है, अभी पीछे हमने देखा था वो आयाम एम्पलीट्यूड पर निर्भर करती है, तो ये पॉइंट भी यहाँ पर गलत है। Sound can not travel through vacuum, बिल्कुल जो साउंड होती है, ध्वनि जो होती है वो निर्वात में गमन नहीं करती। क्यों नहीं करती? क्योंकि वहां पर कोई मीडियम नहीं है, माध्यम नहीं है। साउंड को चाहिए मीडियम, माध्यम, जहां पर पार्टिकल कंपन करें, वाइब्रेशन करें, और तब वो वेव जो साउंड है, वेव जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो साउंड के लिए मीडियम चाहिए जो कि वैक्यूम निर्वात में नहीं होता, इसलिए साउंड वहां ट्रेवल नहीं करती। तो ऑप्शन नंबर थ्री ही जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। बाकी फोर्थ पॉइंट में भी अगर मैं देखूं, पिच को यहाँ पर एम्पलीट्यूड से रिलेशन करा रहा है जो कि पूरी तरह से गलत है।
पिच का रिलेशन, तारत्व का रिलेशन आवृत्ति से होता है, फ्रीक्वेंसी से होता है, ना कि एम्पलीट्यूड से। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स जो दिसंबर 2021 में बना। Read the following statement and choose correct option. कथन पढ़िए और सही विकल्प का चयन हमको यहाँ पर करना है। असर्शन, अभी कथन यहाँ पर हमको क्या दिया है, the speed of sound is more on hot summer day than on cold winter day. बिल्कुल सर्दी के एक ठंडे दिन की अपेक्षा ग्रीष्म ऋतु में गर्म दिन में ध्वनि की चाल जो होती है वो ज़्यादा होती है। वो क्यों ज़्यादा होती है? क्योंकि वहाँ पर जो उनका एम्पलीट्यूड होता है साउंड का वो काफ़ी हाई होता है। टेम्परेचर, देखिए टेम्परेचर जितना ज़्यादा होता है, याद रखेंगे वहाँ पर उसका एम्पलीट्यूड जो होगा, साउंड जो है वो इतनी ही ज़्यादा ऊंची तक जाएगी और वो लंबी जाएगी। तो वहाँ पर समर डेज में जस्ट बिकॉज ऑफ टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से ऐसा होता है कि जो स्पीड ऑफ साउंड है वो वहाँ पर ज़्यादा हो जाती है। स्पीड ऑफ साउंड जो होती है वो निर्भर करती है किस पर, टेम्परेचर पर। याद रखेंगे जितना ज़्यादा टेम्परेचर होता है उतनी ही स्पीड ऑफ साउंड जो है वो बढ़ जाती है, क्योंकि एम्पलीट्यूड जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो Ctet Science दिसंबर 2021 में बना। Read the statement and choose correct option. कथन को पढ़िए, सही विकल्प का चयन हमको यहाँ पर करना है। असर्शन, अभी कथन हमको यहाँ पर क्या दिया है कि the speed of sound is more on hot summer day than on cold winter day. बिल्कुल सही बात है, जो स्पीड ऑफ साउंड होती है वो गर्मियों के दिन में उसकी स्पीड जो होती है, चाल जो होती है वो ज़्यादा होती है as compare to cold winter day. ये बात सही है। उसके पीछे का रीज़न ये होता है टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से जो एयर मॉलिक्यूल, जो पार्टिकल हैं उनमें वाइब्रेशन जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से उनका वाइब्रेशन, उनकी एनर्जी बढ़ जाती है, जो पार्टिकल हैं, जो कण हैं, उनकी एनर्जी बढ़ जाती है और जिसकी वजह से उनमें वाइब्रेशन जो है वो बढ़ जाता है और उसी वजह से जो स्पीड ऑफ साउंड है वो ज़्यादा हो जाती है गर्मियों के दिन में as compare to cold winter day. तो यहाँ पर असर्शन सही है। अब इसके पीछे का रीज़न देखते हैं क्या लिखा है, the density of hot air is less than the density of cold air. गर्म हवा का घनत्व ठंडी हवा के घनत्व से कम होता है, ये बात सही है, लेकिन ये रीज़न इस असर्शन को सही एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। रीज़न यहाँ पर ये लिखा होना चाहिए था कि टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो एयर मॉलिक्यूल होती है उनमें वाइब्रेशन जो है वो ज़्यादा होता है और उसकी वजह से स्पीड ऑफ साउंड जो है हॉट समर डे में, गर्मियों के दिन में वो ज़्यादा हो जाती है, ना कि डेंसिटी की वजह से। डेंसिटी वाला सेल्फ में पॉइंट ठीक है, ये यहाँ पर सही कह रहा है कि जो डेंसिटी होती है वो हॉट एयर की लेस होती है क्योंकि पार्टिकल वहाँ पर हल्के हो जाते हैं than the density of cold air. ये सिंगल में देखें तो ये पॉइंट सही है, ये रीज़न सही है, लेकिन ये इस असर्शन का रीज़न नहीं है। तो it means option number second यहाँ पर सही होगा। ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्यान जो है वो यहाँ पर नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंथ जो 21 दिसंबर 2021 में बना। Read the statement and choose correct option. कथन पढ़िए, सही विकल्प का चुनाव करिए।
जो एम्प्टी वेसल्स होता है वो लाउडर साउंड प्रोड्यूस करता है than the vessel fill with liquid when strike with a hammer. आप खुद करके देख लीजिएगा, ये एक खाली बर्तन है और एक बर्तन में पानी रख दीजिए, जो खाली बर्तन पर जब आप मारेंगे तो उसमें से जो, अ, साउंड प्रोड्यूस होगी वो लाउडर होगी एज कंपेयर टू जिसमें लिक्विड भरा है या कोई पानी भरा है। उसके पीछे का रीज़न जो होता है वो यहाँ पर बिल्कुल सही लिखा है, the density of the air is less. Density air की कम होने की वजह से पार्टिकल हल्के होते हैं, हल्के होने की वजह से यहाँ पर एम्पलीट्यूड जो आयाम होता है वो ऊंचा होता है, पार्टिकल जो है वो ऊंचे तक जाते हैं, ऊंचाई तक जाते हैं, एम्पलीट्यूड बढ़ जाता है और एम्पलीट्यूड बढ़ने से साउंड की जो लाउडनेस है वो भी बढ़ जाती है। तो याद रखेंगे डेंसिटी ऑफ एयर जो होती है वो लेस होती है, जिसकी वजह से क्या होता है उसका एम्पलीट्यूड जो होता है वो हाई हो जाता है। और अब आपको ये पता भी है कि जो लाउडनेस होती है, जो प्रबलता होती है, वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर पर निर्भर करती है। जब एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा, जो एयर होगी उसका एम्पलीट्यूड जब ज़्यादा होगा as compare to liquid contained in a vessel, तो जहाँ एम्पलीट्यूड ज़्यादा होगा वहाँ लाउडनेस, प्रबलता जो है वो ज़्यादा होगी। इसी वजह से एम्प्टी वेसल जो होते हैं वो लाउडर साउंड जो है वहाँ पर प्रोड्यूस करते हैं देन कोई वेसल जिसमें लिक्विड जो है वो भरा हुआ है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर क्या होता है, एम्पलीट्यूड घट जाता है, पार्टिकल जो है वो ज़्यादा ऊंचाई तक नहीं जाता, आयाम कम होने की वजह से वहाँ लाउडनेस जो प्रबलता है वो कम हो जाती है। तो रीज़न और असर्शन दोनों सही हैं और जो रीज़न है वो उसकी सही व्याख्यान भी कर रहा है। क्यों? क्योंकि डेंसिटी की, जिसकी डेंसिटी कम होती है उसका एम्पलीट्यूड जो है वहाँ पर ज़्यादा होता है और उस वजह से लाउडनेस भी वहाँ पर ज़्यादा हो जाती है। तो यहाँ पर both A and R are true and R is a correct explanation of A. तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एट जो 22 दिसंबर 2021 में बना, the characteristics of sound that distinguish between two different sound of same pitch and loudness. ध्वनि का वह अभिलक्षण कौन सा है जिसके कारण समान तारत्व और समान प्रबलता की दो भिन्न ध्वनियों के बीच विभेद करा जाता है, उनके विभेद को पता करा जाता है, उसे हम क्या बोलते हैं, उस ध्वनि की गुणता बोलते हैं, टिम्बर बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ जो 23 दिसंबर 2021 में बना, ये असर्शन रीजन वाला अभिकथन कारण वाला क्वेश्चन है। अभिकथन यहाँ पर लिखा है कि जो ड्रम होता है वो लो पिच साउंड प्रोड्यूस करता है, बिल्कुल सही बात है। Whereas piano produce high pitch sound, ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पर इसकी लो फ्रिक्वेंसी होती है, इसकी हाई फ्रिक्वेंसी होती है, आवृत्ति यहाँ पर ज़्यादा होती है पियानो की एज कंपेयर टू ड्रम, इसी वजह से पियानो जो है वो उच्च तारत्व की ध्वनि जो है वहाँ पर प्रोड्यूस करता है एज कंपेयर टू ड्रम जो ढोल होता है। तो अभिकथन तो मेरा पूरी तरह से यहाँ पर क्या है, सही है। उसके पीछे का रीज़न चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर पिच की बात हो रही है और जब पिच तारत्व की बात हो रही है तो वहाँ फ्रिक्वेंसी से कनेक्शन होना चाहिए, क्योंकि जो तारत्व होता है वो फ्रिक्वेंसी आवृत्ति पर निर्भर करता है, ना कि एम्पलीट्यूड पर। तो यहाँ पर क्या लिखा है, the amplitude of vibration of vibrating object determine the loudness of sound.
ये बात अपने आप में सही है कि जो एम्पलीट्यूड होता है वो वाइब्रेशन ऑफ वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट, जो वाइब्रेटिंग जो कंपन कर रहा है वस्तु, उसका जो आयाम है वो क्या बताता है, उस ध्वनि की लाउडनेस, जो प्रबलता होता है वो निर्धारित करता है। ये बात सही है, लेकिन इस रीज़न का इस असर्शन से कोई कनेक्शन नहीं है। एम्पलीट्यूड की जगह अगर फ्रिक्वेंसी लिखा होता कि जो फ्रिक्वेंसी होती है वाइब्रेशन ऑफ वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट वो डिटरमाइन करती है क्या, पिच को बताती है, तब वो वहाँ पर सही हो जाता। लेकिन यहाँ पर क्या आंसर होगा, ए और आर दोनों सही तो हैं, लेकिन जो ये आर है वो इस असर्शन की सही व्याख्यान नहीं कर रहा है। तो बहुत ध्यान से करने होंगे ये क्वेश्चन। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ जो 27 दिसंबर 2021 में बना। अमित हिटा पियानो की फर्स्टली सॉफ्टर, पहले उसने उसको हल्के से बजाया, फिर उसने उसको हार्डर तेजी से बजाया। What change in the sound property will be observe in the second case. Amit क्या करता है, एक पियानो को पहले उसकी जो की है उसको हल्के से फिर ज़ोर से दबाता है। ज़ोर से दबाने से क्या होगा, आवाज़ तेज़ आएगी, लाउडनेस, लाउडनेस की बात हो रही है तो कहीं ना कहीं एम्पलीट्यूड वहाँ पर बढ़ जाएगा। तो दूसरी स्थिति में क्या परिवर्तन हमें देखने को मिलेगा जब उसने उसको हार्डर बजाया, तो इस केस में loudness, it will be louder, वहाँ पर साउंड जो है हार्ड, तेजी, ते, मतलब जोर से दबाने से क्या होगा, उसकी जो ध्वनि है, उसकी जो प्रबलता है वो बढ़ जाएगी, लेकिन जो पिच है उसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही होगा। देखिए जो नोट्स लिए हैं जिनमें मैंने सारे आपको प्रीवियस ईयर दिए हैं, उसमें क्या हो, जैसे लाइनिंग खींची है ना आंसर में, तो जब वो पीडीएफ में कन्वर्ट हुआ तो वो लाइनिंग नीचे आ गई, तो वो आंसर होगा वहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड। तो ध्यान रखेंगे ये ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। जब भी हार्डनेस लाउडनेस की बात होती है, हार्डर बजाई तो मतलब एम्पलीट्यूड में चेंज आया, आयाम में परिवर्तन आया, जिसकी वजह से साउंड लाउडर हो जाएगी, लेकिन पिच में यहाँ पर कोई परिवर्तन नहीं आया, क्योंकि फ्रिक्वेंसी यहाँ पर बारीकनेस की कोई बात नहीं हुई, तो पिच में कोई बदलाव नहीं आएगा तारतम्य में, लेकिन प्रबलता जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। अब जो साउंड होगी वो लाउडर होगी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ जो 29 दिसंबर 2021 में बना। The roar of lion is loud and sound of bird is feeble. बिल्कुल बात सही है। The appropriate reason behind this. शेर की दहाड़ जो होती है वो प्रबल होती है, पक्षियों की आवाज़ क्षीण होती है, मतलब उनकी जो पिच होती है वो हाई होती है। इसका उचित कारण क्या है? फ्रिक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन, देखिए ऑफ रोर इज हायर, आपको पता है जो लायन होता है उसकी फ्रिक्वेंसी लो होती है, जिसकी वजह से उसकी पिच हाई नहीं होती, लेकिन उसका आयाम वहाँ पर ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से उसकी साउंड की प्रबलता जो लाउडनेस है वो ज़्यादा होती है। तो ये वाला पॉइंट इस वजह से गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्वेंसी कह रहा है कि जो लॉयन की फ्रिक्वेंसी की दहाड़ है वो वहाँ पर ज़्यादा होगी, नहीं बर्ड के कंपेरिजन में ज़्यादा नहीं होगी, बर्ड की फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी, तभी उसकी आवाज़ क्या है वहाँ पर फीबल है, क्षीण है, पतली है। तो फर्स्ट पॉइंट हो गया गलत। Frequency of vibration of roar and bird are same, नहीं, सेम नहीं होगी।
एक भारी आवाज़ करता है, एक पतली करता है। Amplitude of vibration of roar is larger as compare to bird sound. ये बात यहाँ पर सही है कि जो एम्पलीट्यूड है, जो आयाम है, शेर की दहाड़ का जो आयाम है वो पक्षियों की ध्वनि के आयाम की तुलना में बड़ा होता है, इसलिए जो लायन होता है उसकी आवाज़ भारी होती है एज कंपेयर टू बर्ड जो आपकी चिड़िया होती हैं। तो थर्ड पॉइंट यहाँ पर पूरी तरह से सही दिख रहा है। बाकी फोर्थ पॉइंट में क्या कह रहा है, जो एम्पलीट्यूड होता है, जो आयाम होता है vibration of the roar of lion is low, amplitude उसका लो नहीं होता, वो तो उसका हाई होता है। तो थर्ड ऑप्शन ही मेरा यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्वेल्थ क्वेश्चन जो 30 दिसंबर 2021 में बना। देखिए ये क्वेश्चन वही वहाँ से रिपीट करा हुआ है, पीछे जो सितार वाला क्वेश्चन बना था। Read the statement and choose the correct option. कथनों को पढ़िए, सही विकल्प का चुनाव करिए। असर्शन, अभी कथन यहाँ पर क्या दिया है कि जो टाइटनिंग ऑफ मेम्ब्रेन करते हैं of a tabla produce sound of high pitch. बिल्कुल तबले की जो झिल्ली होती है उसको कसने से क्या होता है, ऊँचे स्वर की आवाज़ जो है वहाँ पर आती है। ये बात सही है, तभी जो है वो सितारिस्ट जो होता है वो टाइट करता है उसकी मेम्ब्रेन को तबला के, ताकि जो साउंड है उसकी जो पिच है वो वहाँ पर क्या हो जाए, हायर हो जाए। टाइटनिंग ऑफ मेम्ब्रेन ऑफ तबला क्या करता है, change the frequency of vibration of motion of tabla. झिल्ली को कसने से तबले की जो कंपन की गति की आवृत्ति है वो वहाँ पर बदल जाती है। बिल्कुल, क्योंकि पिच हाई हो जाती है तो क्योंकि फ्रिक्वेंसी बदली, इसी वजह से तो पिच वहाँ पर हाई हुई। तो असर्शन रीजन दोनों सही है, और यहाँ पर जो रीजन है वो भी उसकी सही व्याख्यान कर रहा है, क्योंकि फ्रिक्वेंसी की चेंज की वजह से ही वहाँ पर जो साउंड है वो कैसी प्रोड्यूस हो रही है, हाई पिच की जो है वो प्रोड्यूस हो रही है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो यहाँ पर सही होगा। ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है वो ए की सही व्याख्यान कर रहा है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन जो है वो भी कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन क्वेश्चन जो एक जनवरी 2022 में बना। यहाँ पर स्टेटमेंट है और जो विकल्प है हमें सही यहाँ पर चयन हमें करना है। असर्शन, अभिकथन हमको यहाँ पर क्या दिया है, we hear a louder sound when a tabla is hit hard then we hit it softly. बिल्कुल तबले को अगर तेजी से मारा, मारने पर लाउडनेस की बात होगी। When we hear a louder sound, जब भी लाउडनेस आ रही है इट मीन्स वहां पर एम्पलीट्यूड की बात हो रही है। एक मेज पर रखे हल्के से आघात किए जाने की तुलना में जब हम उसे अधिक प्रबल आवाज़ सुनाई देती है जब हम उसे ज़ोर से आघात करते हैं, बिल्कुल ऐसा होता है। अब इस असर्शन के पीछे का रीज़न क्या है, loud sound can travel large distance as it associated with higher energy. बिल्कुल देखिए वही वाला कॉन्सेप्ट आ गया, जो ड्रम खाली ड्रम था, भारी ड्रम था, तो उसमें लाउड साउंड क्यों प्रोड्यूस हो रही थी, क्योंकि एम्पलीट्यूड वहाँ पर बढ़ गया था। एम्पलीट्यूड क्यों बढ़ गया था, क्योंकि जो साउंड जो लार्जर डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है वो उसकी हायर एनर्जी की वजह से हो रहा है, और हायर एनर्जी की वजह से क्या हो रहा है, वहाँ पर एम्पलीट्यूड जो है वो आयाम जो है वहाँ पर बढ़ रहा है। अब देखिए एक रीज़न तो यहाँ पर सही होना ही होना है, क्योंकि चार ऑप्शन जब मैं देखती हूँ तो पहले में लिखा है दोनों करेक्ट हैं, दोनों करेक्ट हैं, पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है।
तो एक रीज़न तो हमें सही बैठाना ही है। तो पहला रीज़न कहीं ना कहीं हम रिलेट कर सकते हैं, लेकिन दूसरा रीज़न बिल्कुल रिलेट नहीं करेगा, क्योंकि जब लाउडनेस की बात हो रही है साउंड की तो वहाँ पर फ्रिक्वेंसी नहीं आएगी। Loud sound has more frequency than soft sound. नहीं, लाउड, लाउड जो साउंड होती है उसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा होता है देन सॉफ्ट साउंड की वजह से। तो दूसरा कारण यहाँ पर गलत है। तो हम यहाँ पर आर टू तो हमारा गलत होगा, दो ऑप्शन में R one R two correct कह रहे हैं और हमें साफ साफ पता चल रहा है कि हमारा are to गलत है और इस ऑप्शन में भी are to true कह रहा है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। It means हमारा ऑप्शन नंबर थ्री ही यहाँ पर आंसर होगा। आर वन जो है वो सही रीज़न है, लेकिन और उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा है किसकी, ए की, क्योंकि are to तो हमारा क्या है यहाँ पर गलत हो गया है। क्यों गलत हो गया है? क्योंकि फ्रिक्वेंसी की जगह यहाँ पर एम्पलीट्यूड आयाम जो है वो लिखा होना चाहिए था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन्थ क्वेश्चन जो तीन जनवरी दो हज़ार बाईस में बना। कथनों को पढ़े, सही विकल्प का चयन करें। असर्शन, अभिकथन क्या है? Ultrasound is inaudible to human. बिल्कुल जो पराश्रव्य ध्वनि होती है वो मनु, मनुष्य को सुनाई नहीं देती, क्योंकि उनकी जो फ्रिक्वेंसी होती है वो बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होती है, तो वो हम ह्यूमन को सुनाई नहीं देती। लेकिन जो एलिफेंट, वेल्स वगैरह होती हैं वो इस ध्वनि को क्या होता है वो सुन सकते हैं, हम नहीं सुन सकते। ये बात आपको याद होनी चाहिए। इसके पीछे का रीज़न यहाँ पर साफ साफ बताया है कि जो ह्यूमन के ईयर होते हैं, मानव के कान की जो श्रवण सीमा होती है वो बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार होती है। बिल्कुल सही बात है। इसी वजह से हमें जो अल्ट्रासोनिक साउंड है, पराश्रव्य ध्वनि होती है, वो हमें सुनाई नहीं देती, वो हमारे लिए इनऑडिबल है, अश्रव्य है। तो दोनों अभिकथन कारण सही है और कारण उसकी सही व्याख्यान भी कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन जो तीन जनवरी दो हज़ार बाईस में बना। यहाँ पर हमको चार मीडियम, मीडिया दिए हैं, चार माध्यम हमको दिए हैं, एक एयर है, एक वाटर है, एक आयरन है, एक वैक्यूम है। In which of the above media the spread sound is least and maximum respectively. ऊपर दिए गए माध्यमों में ध्वनि की गति क्रम से न्यूनतम और अधिकतम किसमें होगी, ये हमको बताना है। अब यहाँ पर मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझाऊंगी। जो साउंड होती है, जो ध्वनि होती है, वो सबसे ज़्यादा वहाँ उसकी जो चाल होती है वो सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, वो सॉलिड में होती है, ठोस में होती है। देखिए जो ट्रेन आती है उसकी आवाज़ एयर से इतनी जल्दी सुनाई नहीं देगी। अगर आप अपना कान जो है उसकी जो पटरी होती है अगर उस पर अपना कान रख देंगे तो उससे आपको आती हुई ट्रेन की जो आवाज़ है वो जल्दी पता चल जाएगी। क्यों? क्योंकि जो साउंड की स्पीड होती है वो सॉलिड में सबसे ज़्यादा होती है, ठोस में सबसे ज़्यादा होती है, फिर लिक्विड में होती है और सबसे कम किस में होती है, गैस में होती है। तो ये सीक्वेंस भी आपको याद रखना है कि जो साउंड होती है उसकी ध्वनि की जो ध्वनि की जो स्पीड होगी, चाल होगी, वो सबसे ज़्यादा सॉलिड में, फिर लिक्विड में और सबसे कम गैस में। वैक्यूम में तो ध्वनि जो है वो ट्रैवल करती ही नहीं है। तो डी तो मेरा किसी भी ऑप्शन से मैच नहीं करेगा। और बहुत से बच्चे क्या करेंगे ना, ये सोचेंगे वैक्यूम में तो ध्वनि जो साउंड होती है वो ट्रैवल नहीं करती, तो वहाँ पर जो साउंड की स्पीड होगी वो सबसे कम होगी।
जब वहाँ साउंड ट्रेवल नहीं कर ही नहीं रही है तो वहाँ हम साउंड की स्पीड की बात क्यों करेंगे? तो वैक्यूम तो आएगा ही नहीं। तो इससे हमारा आंसर डी वाला ऑप्शन नहीं होगा। बहुत से बच्चे क्या कर देंगे? सी और डी। इट मीन्स सी और डी वाला कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही कर देंगे। लेकिन यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर थ्री, ए और सी। क्योंकि वैक्यूम में तो साउंड है ही नहीं तो उसकी स्पीड की तो बात होगी नहीं, वो वहाँ पर ना कम है ना ज़्यादा है। तो वैक्यूम तो यहाँ से हट गया, निर्वात तो यहाँ से हट गया। तो सबसे ज़्यादा जो साउंड होती है वो आयरन में होगी क्योंकि वो सॉलिड है, और सबसे कम किसमें होगी? एयर में होगी क्योंकि वो गैस है। तो ए और सी यहाँ पर मेरा ऑप्शन थ्री जो है वो मेरा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन्थ, जो चार जनवरी 2022 में बना, sound wave will not be able to travel through which of the following. सीधी सी बात है, वो किसमें ट्रैवल नहीं करती? ध्वनि तरंगे जो होती हैं वो निर्वात में, वैक्यूम में ट्रैवल नहीं करती क्योंकि वहाँ पर कोई मीडियम पार्टिकल माध्यम नहीं होता। तो ऑप्शन फोर मेरा यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन, जो पाँच जनवरी 2022 में बना, a student want to change feeble sound to loud sound. एक जो छात्र है वो जो क्षीण ध्वनि है उसको प्रबल ध्वनि जो है वो बनाना चाहता है। साउंड को कैसा बनाना चाहता है? लाउडर। जब साउंड को लाउडर बनाना है, उसकी प्रबलता को बढ़ाना है, तो उसे किसमें परिवर्तन करना होगा, उसको किसमें वृद्धि करनी होगी, उसको उसके एम्पलीट्यूड जो आयाम है उसमें वृद्धि करनी होगी, क्योंकि एम्पलीट्यूड के इंक्रीमेंट से ही क्या होगा, लाउडनेस जो प्रबलता है वो बढ़ जाएगी। जैसे मैंने आपको बताया था कि आयाम को अगर मैं दुगना कर दूं तो लाउडनेस ऑटोमेटिक कितनी हो जाएगी, चार गुना, फोर टाइम जो है वहां पर हो जाएगी। तो ऑप्शन वन मेरा यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन्थ, जो छह जनवरी दो हज़ार बाईस में बना, When you increase the loudness of a ringing of a, your mobile phone, the frequency of ringtone। देखिए बात हो रही है लाउडनेस की, मैंने लाउडनेस बढ़ा दी, रिंगटोन अपने जो मोबाइल फ़ोन की है उसकी जो प्रबलता है वो बढ़ाई है, तो आवृत्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? प्रबलता से किस पर प्रभाव पड़ता है? एम्पलीट्यूड, आयाम पर प्रभाव पड़ता है, लेकिन फ्रिक्वेंसी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो फ्रिक्वेंसी यहाँ पर सेम ही रहेगी, वो समान ही रहेगी। ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन्थ, बहुत इजी क्वेश्चन बना। आठ जनवरी 2022 में रिलेशनशिप पूछा गया कि जो आयाम होता है उसमें एम्पलीट्यूड जो होता है और लाउडनेस जो उच्चता होती है उन दोनों में क्या संबंध होता है। तो जो लाउडनेस होती है, जो उच्चता होती है या प्रबलता होती है, वो एम्पलीट्यूड आयाम के स्क्वायर के बराबर होती है। ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर है। Next question, question number twenty, जो दस जनवरी 2022 में बना, which of the following statement is incorrect regarding sound. जो ध्वनि है उसके विषय में कौन सा कथन गलत है ये हमको बताना है। Sound from a violin and a flute played at same time travel a same speed. बिल्कुल अगर वो एक ही मीडियम में बजाई जा रही हैं तो बिल्कुल वो एक Same time at same time पर बजाई जा रही हैं तो उनकी स्पीड सेम होगी। क्यों हो सकता है? क्योंकि उन दोनों का मीडियम क्या हो, एक हो। जब माध्यम एक होगा, जिस मीडियम में वो बजाई जा रही हैं अगर वो एक है तो दोनों एक ही समय पर एक ही स्पीड से जो है वहाँ पर जाएंगी। तो ये बात तो यहाँ पर सही हो गई। Speed of sound in hot air, अभी हमने देखा था वो ज़्यादा होती है देन एट रूम टेम्परेचर, क्योंकि हॉट एयर में स्पीड ऑफ साउंड क्यों ज़्यादा हो जाती है? क्योंकि जो वाइब्रेशन है टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो वाइब्रेशन है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से स्पीड ऑफ साउंड वहाँ पर बढ़ जाती है। तो थर्ड पॉइंट भी सही है, speed of sound is affected by the density of medium, बिल्कुल घनत्व से भी वो संबंध रखती है। क्यों? क्योंकि जब डेंसिटी ज़्यादा होती है तो वहाँ पर डेंसिटी कम होने की वजह से क्या होता है, आयाम ज़्यादा हो जाता है, एम्पलीट्यूड ज़्यादा हो जाता है और इंटेंसिटी जो लाउडनेस है साउंड की वो भी बढ़ जाती है। तो साउंड जो होती है उसकी जो स्पीड है याद रखेंगे वो डेंसिटी पर भी निर्भर करती है, वहाँ पर भी उसकी स्पीड पर जो है वो निर्भर करती है। तो फोर्थ ऑप्शन भी यहाँ पर सही है, थर्ड भी सही है और फर्स्ट भी सही है। तो जो ऑप्शन सही नहीं है वो है second. Two sound wave of same intensity, दो साउंड वेव हैं जिनकी प्रबलता इंटेंसिटी सेम है तो याद रखेंगे उनकी लाउडनेस इक्वल हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। समान तीव्रता की दो ध्वनि तरंगे सदैव एक समान उच्चता की होंगी ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन ही मेरा यहाँ पर गलत हो जाएगा, बाकी सारे ऑप्शन जो हैं वो यहाँ पर सही होंगे। ध्वनि की गति घनत्व पर भी निर्भर करती है, वायु के गर्म होने पर, देखिए जहाँ गर्म वायु होगी तो वहाँ इंटेंसिटी कम होगी, है ना, सीधी सी बात है। तो कहीं ना कहीं दोनों डेंसिटी और टेम्परेचर दोनों पर जो ध्वनि की चाल है वो निर्भर करती है। और ये बात यहाँ पर सही, क्योंकि माध्यम एक होगा तो वो समान चाल से वहाँ पर चली जाएंगी। तो third option, sorry second option जो है वो यहाँ पर गलत हो गया। देखिए अगर आपको CTET science paper two के लिए साइंस के बाइलिंगुअल्स नोट चाहिए, सिक्स सेवन एट की कंप्लीट समरी बहुत बेहतरीन है, उनको पढ़ें फिर ये सॉल्व करें। लास्ट टाइम में जब रिवीजन करना होगा तो वो नोट्स आपको बहुत हेल्प करेंगे रिवीजन में। प्रीवियस ईयर विद आंसर्स आपके पास होंगे तो क्विक रिवीजन आप कर जाएंगे। इन सबको देखने के बाद सिर्फ आपको रिवीजन करना होगा अपने आंसर से, क्योंकि डिटेल में तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिए हैं। सारे प्रीवियस ईयर विद आंसर सब कुछ मिल जाएगा। वन ट्वेंटी रुपीज़ की पेमेंट करनी है, ये मेरी पेमेंट आईडी है और इसके रिगार्डिंग आप मेरे को मेरी मेल आईडी या मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज जो है वो कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन जो ग्यारह जनवरी दो हज़ार बाईस में बना। Which of the following statement is true regarding sound wave? जो ध्वनि तरंगे होती हैं उनके संदर्भ में कौन सा कथन सही है ये हमको बताना है। Sound wave travel faster in gases, मैंने बताया था जो साउंड ध्वनि तरंगे होती हैं वो सबसे ज़्यादा किस में जाती हैं, वो आपकी सॉलिड में जाती हैं, ठोस में जाती हैं, तो ये तो हो गया गलत। Human being can hear a sound whose frequency is fifteen thousand hertz, बिल्कुल जो मानव है वो एक ध्वनि को सुन सकते हैं जिसकी आवृत्ति क्या है, पंद्रह हज़ार हर्ट्ज है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था जो ह्यूमन होते हैं वो किस रेंज से किस रेंज तक की फ्रिक्वेंसी को सुन सकते हैं, बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज। तो पंद्रह हज़ार तो इसी के बीच में आएगा, तो वो इस ध्वनि की फ्रिक्वेंसी की जो रेंज है उसको वो सुन सकते हैं। तो ऑप्शन सेकंड यहाँ पर सही हो जाएगा।
Sound wave can not be reflected, वो रिफ्लेक्ट होती है, परावर्तित होती है, बिल्कुल जैसे किनारे में, गली के किनारे जा रहे हैं तो वहाँ से वो क्या होती है, वो पर, मतलब जब टकराती है तो परावर्तित हो जाती है साउंड। तो ये कह रहा है कि रिफ्लेक्ट नहीं होती, बिल्कुल रिफ्लेक्ट होती है, तो ये भी गलत हो गया। ट्रू पूछ रहा था हमसे। लाउडनेस ऑफ द साउंड वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है, नहीं, जो लाउडनेस होती है वो फ्रीक्वेंसी पर नहीं, वो एम्पलीट्यूड आयाम पर निर्भर करता है, इसलिए ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वही मेरा यहाँ पर सही होगा। Next question twenty second question, आप सोचेंगे ये न्यूमेरिक क्वेश्चन कहाँ से आ गया, ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस में बना। देखिए इसको हम उसी कॉन्सेप्ट में रखेंगे जो हम पढ़ते हैं, speed is equal to distance upon time, उसके संदर्भ में ही समझ के इस क्वेश्चन को करना था। Speed of sound in air हमको दी है कि 320 मीटर पर सेकंड है, तो अब मुझे क्वेश्चन में स्पीड पता है, वेवलेंथ क्या होती है, देखिए इस तरह से ये साउंड हम दिखाते हैं, तो पूरा ये साउंड यहाँ से गई और पूरा यहाँ आई, तो यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है ना, इसे ही तो हम वेवलेंथ लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं, यही तो वेवलेंथ होती है। तो ये डिस्टेंस है कहीं ना कहीं, है ना, जो कंपन कर रहा है पार्टिकल पूरा एक ऐसे आके ऐसे, तो ये उसका क्या है, डिस्टेंस है, वेव लेंथ है, लेंथ माने डिस्टेंस, तो डिस्टेंस हमें यहाँ पर दिया है साउंड वेव का, वेव लेंथ हमको दी है यहाँ पर 640 सेंटीमीटर और ये मीटर पर सेकंड में दिया है, तो पहले तो इसे हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे। 640 सेंटीमीटर को अगर मैं मीटर में कन्वर्ट करूँगी तो 100 से मुझे इसे डिवाइड करना होगा, जीरो से जीरो कट, 6.4 मीटर मेरा यहाँ पर ये बन गया। तो अब ये जो मेरे वेव लेंथ है जो क्वेश्चन में दी है, अब ये कितनी है, ये 6.4 मीटर जो है अब मेरी वेवलेंथ हो गई। तो मुझसे टाइम पीरियड, आवृत काल जो है वो पूछ रहा है। टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। डिस्टेंस क्वेश्चन में दिया है 6.4, दूरी 6.4 हो गई जो वेवलेंथ की फॉर्म में, तरंग दैर्ध्य की फॉर्म में हमको दी है। स्पीड चाल जो है वो हमको दे रखी है 320, ये पॉइंट हटेगा यहाँ से ये जीरो आ जाएगा और 32 की टेबल में ये 2 टाइम जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, टू अपॉन हंड्रेड हो गया, नीचे दो जीरो हैं, अब ये हटाएंगे ऊपर लेकर जाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, zero point zero two. It means option number four जो है वो मेरा आंसर हो जाएगा, zero point zero two second. Simple फॉर्मूले पर निर्धारित क्वेश्चन था, आपको याद रखना है क्वेश्चन जो बनेगा न्यूमेरिक वो उसी पर ही बनता है, speed is equal to distance upon time पर। एक क्वेश्चन या तो ये बनता है या बनता है किस पर, ऑसिलेशन वाले पर बनता है, जिसमें क्या बोलते हैं हम, फ्रिक्वेंसी क्या होती है, ऑसिलेशन अपॉन टाइम होती है, दोलन बटे समय होती है। इन दो पर ही आपका जो न्यूमेरिक है वो हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 जो 21 जनवरी 2022 में बना। Choose the incorrect statement from the following, गलत कथन को हमें यहाँ पर पहचानना है। यही पहला कथन ही गलत है। यहाँ पर कह रहा है कि साउंड ट्रेवल करती है वैक्यूम में, पीछे से पढ़ते आ रहे हैं कि ध्वनि निर्वात में गमन नहीं करती, तो यही गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर सही होगा। फ्रिक्वेंसी ज़्यादा तो पिच ज़्यादा, ये सही। All vibratory motions are oscillation, देखिए जो कंपन होता है वो आगे पीछे होता है, इस तरह से आगे जाना पीछे जाना, तो जो वाइब्रेशन होता है, जो कंपन होता है, याद रखेंगे ये हमेशा कैसी गति करता है? ये दोलन गति करता है, इसमें हमेशा दोलन होते हैं, ये बात पूरी तरह से सही, सही है। Sound in a flute produce by a vibrating air column. बांसुरी में जो ध्वनि वायु स्तंभ के के कारण ही क्या होता है, कम, उनके कंपन के द्वारा वायु जो स्तंभ वहाँ पर बीच में एयर होती है, उनके वायु स्तंभ के कंपन जब होते हैं उसी की वजह से जो ध्वनि होती है वहाँ पर जो उत्पन्न जो है वहाँ पर होती है, ये बात भी यहाँ पर सही है। तो पहला ऑप्शन ही यहाँ पर साफ साफ हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 जो 9 जनवरी 2023 में बना। रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट, कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और सही विकल्प का चयन करें। असर्शन, अभिकथन हमें यहाँ पर क्या दिया है कि the sound of the whistle is shriller than the sound produce by beating a drum. किसी सीटी की जो ध्वनि होती है किसी ढोलक की ताल से अधिक तीक्ष्ण जो होती है वो बिल्कुल होती है। श्रिलर माने क्या होता है, तीक्ष्ण माने क्या होता है, बारीकपन। तो जो सीटी होती है उसकी आवाज़ जो होती है वो तीक्ष्ण होती है एज कंपेयर टू जो आवाज़ किससे प्रोड्यूस हो रही है जब हम ढोलक को पीट रहे हैं। तो ये बात तो यहाँ पर सही है, असर्शन बिल्कुल सही है, अभिकथन सही है। इसके पीछे का कारण क्या होना चाहिए कि जो फ्रिक्वेंसी होती है साउंड की, जो फ्रिक्वेंसी होती है साउंड की, आवृत्ति होती है साउंड की, वो वहाँ पर विसल की जो होती है वो हायर होती है देन द ड्रम. यहाँ पर एम्पलीट्यूड की बात कर रहा है तो रीज़न यहाँ पर सही नहीं है। बट अब हम ये भी चेक करेंगे क्या रीज़न वैसे स्टेटमेंट वाइज में अगर देखें तो क्या रीज़न सही है, वो व्याख्यान तो सही नहीं कर रहा अभिकथन की, ये तो साफ साफ दिख रहा है क्योंकि एम्पलीट्यूड की जगह फ्रिक्वेंसी होना चाहिए, क्योंकि जब भी श्रिलनेस की, तीक्ष्णता की बात होती है तो आवाज़ के बारीकपन, पिच की बात हो रही है तो कहीं ना कहीं वहाँ फ्रिक्वेंसी आता है। तो ये तो हमें पता चल गया कि रीज़न जो है उसकी सही व्याख्यान नहीं कर रहा है। तो अब हमें ये भी तो चेक करना होगा कि रीज़न अपने आप में सही है या नहीं है। The amplitude of the sound produce by the whistle is higher, गलत। जो sound amplitude of sound produce हो रही है वाइब्रेशन की वजह से विसल के अंदर, वो हायर नहीं होती, वो कम होती है than the amplitude of vibration produce by the drum. सीटी द्वारा उत्पन्न ध्वनि कंपनों का जो आयाम है वो ढोलक के द्वारा उत्पन्न कंपनों से उच्च होता है, नहीं वो उच्च नहीं होता, वो निम्न होता है, इसकी वजह से लाउडनेस वहाँ पर कम होती है। तो कारण जो है वो भी गलत ही दे रखा है, रीज़न भी पूरी तरह से गलत है। तो आंसर होगा यहाँ पर इस बार ऑप्शन नंबर थ्री। ए तो सत्य है लेकिन रीज़न जो है वो मेरा फॉल्स है। अगर एम्पलीट्यूड की जगह यहाँ पर अगर देखिए ये ऐसे भी लिखा होता ना कि amplitude of the sound vibration produce by the whistle is lesser, lesser than amplitude of vibration produce by the drum, तो उस केस में मेरा आंसर पता है फिर क्या होता, ऑप्शन नंबर सेकंड होता कि दोनों सही हैं लेकिन ये आर उसकी सही व्याख्यान जो है वहां पर नहीं कर रहा। लेकिन इस बार तो रीजन गलत ही है, जब गलत है तो वो पूरा असत्य है, तो it means option number three मेरा आंसर होगा। तीसरी सिचुएशन ये हो सकती थी एम्पलीट्यूड की जगह अगर फ्रिक्वेंसी लिखा होता कि फ्रिक्वेंसी जो होती है विसल की वो हायर होती है और ड्रम के कंपैरिजन में, तो उस केस में ऑप्शन नंबर वन सही हो जाता। ए और आर दोनों सही हैं और उस केस में जो आर है वो उसकी सही व्याख्यान, करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी कर रहा होता। तीनों कंडीशन मैंने आपको समझा दी, तो फिलहाल यहाँ आंसर है option number three. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस में बना। देखिए साउंड क्या होता है, वाटर से कहाँ जाती है, आयरन में जाती है। जो ध्वनि तरंग होती है जल से एक लोहे की छड़ में गति करती है। अब आपको पता है जब साउंड लिक्विड से सॉलिड में जाएगी तो आपको पता है सबसे ज़्यादा जो साउंड होती है उसकी स्पीड जो होती है सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, वो सॉलिड में ही होती है। तो यहाँ पर हमसे यही पूछ रहा है कि साउंड जो है, जो स्पीड है साउंड की, उनमें क्या परिवर्तन आएगा, ध्वनि की गति में क्रम से क्या चेंजेस हमें देखने को मिलेंगे। जब वो लिक्विड से सॉलिड में जाएगी तो सॉलिड में तो सबसे ज़्यादा होती है, तो वहाँ ध्वनि की जो चाल है, स्पीड ऑफ साउंड है, वो बढ़ जाएगी। वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो ये दोनों ऑप्शन तो हो गए यहाँ पर बाहर। तो पहले तो वो हो गई इंक्रीज, ठीक है। फिर क्या होगा, उसे हमने आयरन रॉड से फिर कहाँ पर लेके गए, हम उसको एयर में लेकर गए। तो एयर में आपको पता है स्पीड ऑफ साउंड कम हो जाती है, तो इस बार जब आयरन से साउंड जो है एयर में जा रही है तो वहाँ पर स्पीड ऑफ साउंड जो ध्वनि की चाल है वो घट जाएगी। तो इंक्रीज इंक्रीज वाला ये ऑप्शन हटेगा, it means third option ही मेरा आंसर होगा। पहले ध्वनि की चाल बढ़ी, फिर वहाँ पर क्या हो गई, घट गई। फिर मैं एयर से दोबारा क्या कर रही हूँ, उसको पानी में लेकर जा रही हूँ, तो एयर के कंपैरिजन में पानी में ध्वनि की चाल ज़्यादा होती है, लिक्विड में ज़्यादा होती है, द्रव में ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर फिर से साउंड जो है उसकी जो स्पीड है, उसकी जो ध्वनि की चाल है वो फिर से वहाँ पर बढ़ जाएगी। तो पहले वृद्धि होगी, फिर ह्रास होगा, फिर दोबारा से वृद्धि होगी। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। Next question twenty six question जो 19 जनवरी 2023 में मेरा ये क्वेश्चन बना। From which of the following ultrasound waves can not be use. ये जो अल्ट्रासाउंड वेव होती हैं, पराश्रव्य ध्वनि होती हैं, जिनकी जो फ्रिक्वेंसी होती है बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर होती है, इनका उपयोग कहाँ नहीं किया जाता। Estimating the depth of ocean, मैंने भी सबसे शुरू में जब आपको बताया था कि समुद्र की गहराई मापने में इनका प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है। और ये जो शल्य उपकरण होते हैं उनको विस्कमरण करने के लिए, स्टेरलाइजेशन, उनको स्टेरलाइज करने के लिए भी हम सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं उनको क्लीन करने के लिए भी अल्ट्रासोनिक जो साउंड होती हैं उनका प्रोड्यूस किया, उनका यूज़ किया जाता है। होता क्या है, अल्ट्रासोनिक साउंड जो है वो ट्रैवल कर रही है, जहाँ पर वो रुक जाएंगे, इट मीन्स वहाँ पर गंद, क्लीनिंग गंदगी है तो वो उसको क्लीन कर देती हैं। तो क्लीनिंग करने के लिए, उनको स्टेरलाइज करने के लिए भी हम अल्ट्रासाउंड वेव जो है वहाँ पर उनका यूज़ करते हैं। बाकी जो हमारी जोड़ों के दर्द, गठिया में जो भौतिक चिकित्सा इलाज होता है उनमें भी अल्ट्रासोनिक जो साउंड होती है उनका वहाँ पर यूज़ किया जाता है। याद रखेंगे किसके ट्रीटमेंट में, जॉइंट पेन, जो अर्थराइटिस होता है, इन सब में भी साउंड वेव जो होती है, अल्ट्रासोनिक साउंड वेव जो होती है उनका प्रयोग किया जाता है। बाकी testing the functioning of human ear, इस केस में क्योंकि जो मानव कण होते हैं वो तो बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी को सुनते हैं, तो वहाँ पर अल्ट्रासाउंड यूज़ करने का कोई मतलब नहीं है। Testing the functioning of human ear, उसमें तो हम टेस्ट करेंगे कि मनुष्य को सुनाई दे रहा है नहीं दे रहा है, तो हम उसकी जो रेंज वाली फ्रिक्वेंसी वाली साउंड है वो सुनाएंगे ना, अल्ट्रासाउंड सोनिक जो साउंड है, पराश्रव्य जो ध्वनि है उसको थोड़ी सुनाएंगे। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वही यहाँ पर इसका जो अल्ट्रासोनिक वेव है, पराश्रव्य ध्वनि है, उनका हम उपयोग नहीं करते। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन बहुत ईजी है, पच्चीस जनवरी दो हज़ार तेईस में बना। ये जो लाउडनेस होती है, जो ध्वनि की उच्चता प्रबलता होती है, ये ध्वनि उत्पन्न करती कंपन की डैश के वर्ग के समान अनुपाती होती है। तो ये जो लाउडनेस होती है एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के समान अनुपाती होती है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी एट, ये भी इजी क्वेश्चन बना था पच्चीस जनवरी दो हज़ार तेईस में। हमें यहाँ पर अप्रॉक्सीमेट रेंज बतानी है audible frequency for human ear. जो श्रव्य ध्वनि होती है, अश्रव्य कौन सी होती है जो सुनाई नहीं देती, श्रव्य कौन सी जो सुनाई देती है। तो जो मानव कर्ण के लिए श्रव्य आवृत्तियों का सन्निकर परास होता है वो हमें यहाँ पर उसकी जो रेंज है वो बतानी है, वो कितनी होती है, बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज होती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन जो अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार तेईस में बना, sound vibration make make the dash vibration in human ear. तो ये जो साउंड वाइब्रेशन होती है ये हमारे ड्रम में होती है, है ना, ड्रम में ही तो वाइब्रेशन होगी, ड्रम में जाके साउंड टकराएगी, ड्रम के अंदर जो पार्टिकल है वो कंपन करेंगे, वाइब्रेशन करेंगे। तो जो साउंड होती है वो वाइब्रेशन मेक कहाँ करती है, ह्यूमन ईयर में कहाँ कंपन पैदा करती है, जो हमारा आ, क्या होता है, कर्ण पटह होता है, जो ईयर ड्रम होता है। तो ये दोनों तो हो गए ऑप्शन बाहर, अब इन दोनों में से ही कोई सही है, ठीक है। Dash send vibration to dash, ये जो होती है ये वाइब्रेशन कहाँ से कहाँ को सेंड करती है, from there the signal goes to C, फिर वहाँ से जो सिग्नल होते हैं वो सी में चले जाते हैं, वो हमारे सिग्नल कहाँ चले जाते हैं, वो हमारे ब्रेन में चले जाते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर बात हो रही है, ये जो ए है, ये जो ईयर ड्रम है, ये इसको कहाँ भेज देता है वाइब्रेशन को, ये हमारे इनर ईयर में भेज देता है, जो अंतर्कर्ण होते हैं उनमें ये भेज देता है, और वहाँ से ये जो सिग्नल होते हैं ये कहाँ जाते हैं, ये हमारे ब्रेन में जाते हैं, ये हमारे मस्तिष्क में जाते हैं। तो ए बी सी यहाँ पर क्या है, ईयर ड्रम, इनर ईयर और ब्रेन। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टीएथ क्वेश्चन जो एक फरवरी दो हज़ार तेईस में बना। Which one of the following statement are correct about sound, ध्वनि के संदर्भ में कौन सा कथन सही है ये हमको बताना है। Sound can travel through all medium, बिल्कुल ध्वनि सभी माध्यमों में संचरित होती है, माध्यम कोई सा भी हो, चाहे एयर हो, वाटर हो, लकड़ी हो, कुछ भी हो, माध्यम होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए, क्योंकि मीडियम में पार्टिकल हैं, हर चीज़ एटम से बनी है, पार्टिकल कम पार्टिकल से बनी है, कण से बनी है। जब कण है तो वाइब्रेशन होगा, और वाइब्रेशन कंपन होगा तो ध्वनि प्रोड्यूस वहां पर होगी, तो और ध्वनि प्रोड्यूस होगी तो वो ट्रैवल भी करेगी, क्योंकि पार्टिकल टू पार्टिकल वो जाती है।
तो sound can travel through all medium, ये बात बिल्कुल सही है। तो ये तो हो गया करेक्ट। जब मेरा ए सही है तो ये ऑप्शन हो गया मेरा यहाँ से बाहर। Sound is produced by select few vibrating bodies, नहीं, कुछ कंपन करती विशिष्ट वस्तुओं से ही ध्वनि उत्पन्न होती है, नहीं, कुछ कंपन करती नहीं, जो वस्तुएँ हैं उनमें सब में पार्टिकल है, कंपन उनमें होगा तो उनमें ध्वनि उत्पन्न होगी, ये नहीं कह सकते कुछ विशिष्ट वस्तुओं में। तो इस वजह से ये सेकंड जो है बी तो मेरा गलत होगा, और जब बी गलत होगा तो ये दोनों ऑप्शन, ये तीनों ऑप्शन ही बाहर होगा। इट मीन्स थर्ड ऑप्शन ही यहाँ पर सही होगा, ए सी और D. Higher the amplitude loudness, louder जो होगी साउंड होगी। कंपन में जितना उच्च आयाम होगा ध्वनि की प्रबलता भी उतनी ही ज़्यादा होगी, जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी उतनी ही श्रिलनेस जो है वो साउंड की होगी। कंपन में जितनी उच्च आवृत्ति होगी ध्वनि उतनी ही कर्ण भेदी जो है वो वहाँ पर होगी। तो सी और डी और ए तीनों के तीनों सही हैं, इट मीन्स थर्ड ऑप्शन मेरा यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका सेकेंड फरवरी 2023 में बना, thirty first question, consider the statement given below and choose correct option. कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। Larger the amplitude of vibration louder louder is the sound. बिल्कुल कंपन का आयाम जितना अधिक होता है उतनी ही ध्वनि जो होती है वो आपकी उच्च होती है, ये बात सही है। Higher the frequency of vibration higher is the pitch. कंपन की आवृत्ति जितनी ऊंची होती है तारतम्य भी उतना ऊंचा होता है, दोनों बात यहाँ पर सही है। लेकिन क्या ये रीजन इसकी सही व्याख्यान कर रहे हैं? नहीं। Larger the amplitude of vibration louder the sound, तो इसके पीछे रीज़न होना चाहिए था। क्या रीज़न ये होना चाहिए था कि जो लाउडनेस होती है वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, तो जैसे जैसे आयाम बढ़ता है वैसे वैसे लाउडनेस बढ़ती जाती है। ये रीज़न होता तो रीज़न उसकी सही व्याख्यान कर रहा होता। यहाँ पर असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, लेकिन ये जो रीज़न है, ये जो कारण है वो इस अभिकथन की सही व्याख्यान जो है वो नहीं कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही होगा। अभिकथन कारण दोनों सही हैं, बट जो रीज़न है वो उसकी सही एक्सप्लेनेशन, अभिकथन की सही व्याख्यान जो है वो नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो थर्ड फरवरी 2023 में बना। Which of the following is or are true regarding sound and light. प्रकाश और ध्वनि के विषय में क्या सत्य है ये हमको बताना है। Vibration are necessary for producing sound. बिल्कुल ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपन आवश्यक है, क्योंकि वाइब्रेशन होता है उसी से वेव जो है प्रोड्यूस होती है और इन्हीं तरंगों को हम क्या बोलते हैं, ध्वनि बोलते हैं, साउंड बोलते हैं। तो वाइब्रेशन होना ज़रूरी है, तो ए तो मेरा सही होगा, ए सही होगा तो ये ऑप्शन हो गया बाहर। Sound travel slower than light, बिल्कुल, क्योंकि लाइट को कोई मीडियम नहीं चाहिए, साउंड को मीडियम चाहिए। जैसे लाइट देखा होगा अर्थ से अर्थ पर आ जाती है सन से, तो बीच में कोई मीडियम थोड़ी है, माध्यम थोड़ी है, तब भी लाइट आ रही है। तो लाइट को कोई सॉरी मीडियम या माध्यम की ज़रूरत नहीं है, इसी वजह से लाइट जो है वो ज़्यादा फास्ट ट्रैवल करती है एज़ कंपेयर टू साउंड। तो यहाँ पर सही बात लिखी है कि जो प्रकाश से ध्वनि जो होती है वो धीमे चलती है, क्योंकि प्रकाश वहाँ पर तेज़ी से गमन कर जाता है, क्योंकि उसको किसी माध्यम की ज़रूरत नहीं है, मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो बी भी मेरा यहाँ पर सही है और बी भी मेरा सही है, तो मतलब दो ही ऑप्शन सही हो सकते हैं। तो ए भी सही था, बी भी सही था, it means option number one ही यहाँ पर सही होगा। Both light and sound require a medium for propagation, ये बात यहाँ पर गलत है।
साउंड को मीडियम चाहिए, लाइट, लाइट को मीडियम नहीं चाहिए होता है। प्रकाश और ध्वनि दोनों को संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता है, प्रकाश को नहीं है, ध्वनि को हमेशा है। इस वजह से ये इंपॉर्टेंट है, याद भी रखना है। साउंड जो होती है वो लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है, जबकि जो लाइट होती है वो आपकी अनुप्रस्थ, अ, अनु, अनुप्रस्थ तरंग होती है, ट्रांसवर्स वेव जो है वो लाइट आपकी होती है। तो सी यहाँ पर गलत है, ए बी सही है। इट मीन्स पहला ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। एक बात आपको और याद रखनी होगी, देखिए ये जो साउंड है ट्रेवल करती है स्लोअर देन लाइट, इसी वजह से आपने एक गति, एक चीज़ देखी होगी कि जो बिजली जब कड़कती है तो आपने देखा होगा बिजली पहले क्या होता है, आपको चमकती हुई दिखाई देती है उसकी लाइनिंग, उसके बाद आपने देखा होगा बहुत देर बाद साउंड आती है, है ना। तो आपको लगता है कहीं दूसरी जगह बिजली तो नहीं गिरी, तो वो इसी वजह से होता है क्योंकि लाइट तो जल्दी से ट्रैवल कर जाती है, इस वजह से बिजली आपको पहले चमकती हुई दिखाई देगी, उसकी आवाज़ बाद में आएगी क्योंकि जो साउंड है वो थोड़ा धीरे ट्रैवल करती है, तो उसके पीछे भी ये कारण होता है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे। अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज की क्लास का, जो 6 फरवरी 2023 में बना। देखिए ये वही क्वेश्चन है टाइटनिंग ऑफ स्ट्रिंग वाला। कथन, अभिकथन और करेक्ट ऑप्शन, सही विकल्प का चयन करना है। क्या एस वन एस टू दोनों सही है गलत है, इस हिसाब से ये देखना है। Tightening of string of a sitar decrease the pitch of the sound produce by it, नहीं वो पिच को डिक्रीज नहीं करता, वो तो वहाँ पर पिच को क्या करता है, इंक्रीज करता है। तो यहाँ पर एस वन तो मेरा फॉल्स हो जाएगा कि किसी सितार के तारों का कसना उसकी उच्च ध्वनि के तारत्व को कम करता है, नहीं तारत्व को वहाँ पर वो उसके बढ़ा देता है। तो ये हो गया गलत, एस वन मेरा गलत है, तो इन दोनों ऑप्शन तो हो गए बाहर, एस वन दोनों फॉल्स हैं या थर्ड या फोर्थ ऑप्शन अब यहाँ पर हो सकता है, तो एस टू को और चेक कर लेते हैं। The pitch of the sound depend on the tension of the string, बिल्कुल ये जो ध्वनि का तारत्व होता है ये तनन पर निर्भर करता है, टेंशन ऑफ द स्ट्रिंग पर निर्भर करता है, तभी तो वो उसे टाउट, टाइट करता है। वो टाइट इसलिए करता है ताकि वहाँ पर जो उसकी फ्रिक्वेंसी है वो चेंज हो जाए, और जब फ्रिक्वेंसी चेंज होती है वो बढ़ जाती है तो पिच ऑफ द साउंड जो है वो डेफिनेटली उस पर डिपेंड कर जाएगी फिर। तो एस टू मेरा यहाँ पर सही है और एस वन मेरा फॉल्स है, it means option number four यहाँ से बाहर होगा और ऑप्शन नंबर थ्री ही जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। इस तरह से हमने ये साउंड चैप्टर के सारे क्वेश्चन, क्वेश्चन देखे। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, शेयर करें और चैनल से बने रहें।